हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर सेवन भिन्न प्रश्नावली सात पॉइंट तीन से क्वेश्चन नंबर सेवन और एट सोल्व करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, निम्नलिखित भिन्नों को उनके सरलतम रूप में लिखिए। तो इस क्वेश्चन में हमें कुछ भिन्न दी गई हैं, हमें उन्हें उनके सरलतम रूप में लिखना है। सो ए पार्ट देखिए, भिन्न दी गई है अड़तालीस बटे साठ। तो हमें अड़तालीस बटे साठ को इसके सरलतम रूप में लिखना है। तो देखिए कैसे लिखेंगे, तो देखिए अड़तालीस और साठ ये दोनों जो है बारह से कट रहे हैं। देखिए अड़तालीस को बारह से भाग देंगे बारह चौके अड़तालीस, साठ को बारह से भाग देंगे बारह पंजे साठ, क्या आया चार बटे पाँच। अब देखिए चार और पाँच ये दोनों एक के अलावा किसी एक ही संख्या से नहीं कट रहे हैं, तो अड़तालीस बटे साठ का सरलतम रूप क्या है, चार बटे पाँच। बी पार्ट देखिए, भिन्न दी गई है एक सौ पचास बटे साठ। तो अब एक सौ पचास बटे साठ को इसके सरलतम रूप में लिखना है। तो देखिए जीरो से जीरो कट जाएगी, पंद्रह और छः ये दोनों तीन से कट रहे हैं, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः, क्या आया पाँच बटे दो। तो देखिए पाँच और दो ये दोनों एक के अलावा किसी एक ही संख्या से नहीं कट रहे हैं, तो एक सौ पचास बटे साठ की सरलतम रूप क्या है, पाँच बटे दो। सी पार्ट देखिए, भिन्न दी गई है चौरासी बटे अठानवे। तो अब चौरासी बटे अठानवे को इसके सरलतम रूप में लिखना है। तो देखिए चौरासी और अठानवे ये दोनों चौदह से कट रहे हैं। देखिए चौरासी को चौदह से भाग देंगे चौदह छिके चौरासी, अठानवे को चौदह से भाग देंगे चौदह सत्ते अठानवे, क्या आया छः बटे सात। तो देखिए छः और सात ये दोनों एक के अलावा किसी एक ही संख्या से नहीं कट रहे हैं, तो चौरासी बटे अठानवे का सरलतम रूप क्या है, छः बटे सात। डी पार्ट देखिए, भिन्न दी गई है बारह बटे बावन। तो बारह बटे बावन को इसके सरलतम रूप में लिखना है। तो देखिए बारह और बावन ये दोनों चार से कट रहे हैं। देखिए बारह को चार से भाग देंगे चार तीय बारह, बावन को चार से भाग देंगे चार एकम चार, चार तीय बारह, क्या आया तीन बटे तेरह। तो अब देखिए तीन और तेरह ये दोनों एक के अलावा किसी एक ही संख्या से नहीं कट रहे हैं, तो बारह बटे बावन का सरलतम रूप क्या है, तीन बटे तेरह। ई पार्ट देखिए, भिन्न दी गई है सात बटे अट्ठाईस। तो अब सात बटे अट्ठाईस को इसके सरलतम रूप में लिखना है। तो देखिए सात और अट्ठाईस ये दोनों सात से कट रहे हैं, सात एकम सात, सात चौके अट्ठाईस, क्या आया एक बटे चार। तो सात बटे अट्ठाईस का सरलतम रूप क्या है, एक बटे चार। तो ये था क्वेश्चन नंबर सेवन। अब क्वेश्चन नंबर एट देखिए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, रमेश के पास बीस पेंसिल थी, शीलू के पास पचास पेंसिल और जमाल के पास अस्सी पेंसिल थी। चार महीने बाद रमेश ने दस पेंसिल प्रयोग कर ली, शीलू ने पच्चीस पेंसिल प्रयोग कर ली और जमाल ने चालीस पेंसिल प्रयोग कर ली। प्रत्येक ने अपनी पेंसिलों की कौन सी भिन्न प्रयोग कर ली? तो क्वेश्चन ये पूछा है कि प्रत्येक ने यानी रमेश, शीलू और जमाल ने, इन तीनों ने अपनी पेंसिल की कौन सी भिन्न प्रयोग कर ली है ये बताना है। और फिर लिखा है कि जांच कीजिए कि प्रत्येक ने अपनी पेंसिलों की समान भिन्न प्रयोग की है। उसके बाद ये जांच करना है कि क्या इन तीनों ने अपनी पेंसिल की समान भिन्न प्रयोग की है। तो अब देखिए हमें बताना क्या है कि सबसे पहले हमें बताना है कि इन तीनों ने अपनी पेंसिल की कौन सी भिन्न प्रयोग की है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि रमेश ने अपनी पेंसिल की कौन सी भिन्न प्रयोग की है। तो रमेश ने अपनी पेंसिलों की जो भिन्न प्रयोग की, तो देखिए रमेश के पास कुल कितनी पेंसिल थी? बीस पेंसिल थी। और बीस पेंसिल में से रमेश ने कितनी पेंसिल प्रयोग कर ली? दस पेंसिल प्रयोग कर ली। तो रमेश के पास कुल बीस पेंसिल थी। तो देखिए कुल हम नीचे लिखते हैं तो बीस नीचे लिखेंगे और बीस में से कितनी पेंसिल प्रयोग कर ली रमेश ने? दस पेंसिल प्रयोग कर ली है। तो अब देखिए दस और बीस ये दोनों दस से कट जाएंगे, दस एकम दस, दस दूनी बीस, क्या आया? एक बटे दो। तो रमेश ने अपनी पेंसिल की कितनी भिन्न प्रयोग की? एक बटे दो। अब हम देखेंगे कि शीलू ने अपनी पेंसिलों की कितनी भिन्न प्रयोग की। तो शीलू ने अपनी पेंसिलों की जो भिन्न प्रयोग की, तो देखिए शीलू के पास कुल कितनी पेंसिल थी? पचास पेंसिल थी। और पचास पेंसिल में से शीलू ने कितनी पेंसिल प्रयोग कर ली? पच्चीस पेंसिल प्रयोग कर ली। तो शीलू के पास कुल पचास पेंसिल थी, तो पचास हम नीचे लिखेंगे, ठीक है, कुल जो है नीचे लिखते हैं ना, तो पचास नीचे लिखेंगे। और पचास में से कितनी पेंसिल प्रयोग कर ली? पच्चीस पेंसिल, तो पच्चीस ऊपर लिखेंगे। अब देखिए पच्चीस और पचास ये दोनों पच्चीस से कट जाएंगे, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, क्या आया? एक बटे दो। तो शीलू ने अपनी पेंसिल की कितनी भिन्न प्रयोग की है? एक बटे दो। अब हम देखेंगे कि जमाल ने अपनी पेंसिलों की कितनी भिन्न प्रयोग की। तो जमाल ने अपनी पेंसिलों की जो भिन्न प्रयोग की, तो देखिए जमाल के पास कुल कितनी पेंसिल थी? कुल अस्सी पेंसिल थी। और अस्सी पेंसिल में से जमाल ने कितनी पेंसिल प्रयोग कर ली? चालीस पेंसिल प्रयोग कर ली। तो जमाल के पास कुल अस्सी पेंसिल थी, तो कुल हम नीचे लिखते हैं तो कुल अस्सी पेंसिल है तो अस्सी नीचे लिखेंगे। और अस्सी में से जमाल ने कुल कितनी पेंसिल प्रयोग कर ली है? चालीस पेंसिल प्रयोग कर ली है। जमाल ने अस्सी में से चालीस पेंसिल प्रयोग कर ली है। तो अब देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, चार और आठ ये दोनों चार से कट जाएंगे, चार एकम चार, चार दूनी आठ, तो क्या आया? एक बटे दो। तो जमाल ने अपनी पेंसिल की कितनी भिन्न प्रयोग की? एक बटे दो। तो देखिए ये तो हमने बता दिया कि इन तीनों ने अपनी पेंसिलों की कितनी भिन्न प्रयोग की है। अब क्वेश्चन में उन्होंने ये भी पूछा है कि जांच कीजिए कि क्या इन तीनों ने अपनी पेंसिलों की समान भिन्न प्रयोग की है। तो अब अगर आप देखें कि तो इन तीनों ने अपनी पेंसिलों की जो भिन्न प्रयोग की है वो कितनी है? एक बटे दो, एक बटे दो, एक बटे दो, तीनों की जो है बराबर है। तो इसका मतलब हाँ, प्रत्येक ने अपनी पेंसिलों की समान भिन्न प्रयोग की है। तो हाँ, प्रत्येक ने अपनी पेंसिलों की समान भिन्न प्रयोग की। तो ये था क्वेश्चन नंबर एट। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर सेवन और एट सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.